So hey guys, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो लेक्चर में हम लोग अब किंगडम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला किंगडम जो है हमारा किंगडम मोनेरा, ठीक है। आइए हम आइए हम लोग किंगडम मोनेरा को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो किंगडम मोनेरा को पढ़ने से पहले लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि मेंबर्स कैसे होंगे, यूनिसेलुलर, प्रोकैरियोटिक, ठीक है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे देख लें, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। तो, तो किंगडम मोनेरा को फिर हम लोगों ने देखा कि कार्ल वूस क्या किए, दो टाइप में डिवाइड कर दिए, एक हमारा ARCHAEBACTERIA और एक you bacteria, ठीक है। तो हम लोग इनके बीच में डिफरेंस यहीं पे देख लेते हैं कि आखिर किस बेसिस पे इनको डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ये हार्श कंडीशन में प्रेजेंट होंगे, हार्श एनवायरनमेंट या हार्श कंडीशन में। You bacteria क्या है, फेवरेबल में भी प्रेजेंट होगा, फेवरेबल कंडीशन, ठीक है। इसका क्या होगा, सेल वॉल इज डिफरेंट। कैसे, इसके सेल वॉल में क्या होता है, स्यूडोपेप्टिडोग्लाइकन प्रेजेंट होगा, और इनके सेल वॉल में क्या होता है, प्रॉपर ट्रू पेप्टिडोग्लाइकन प्रेजेंट होता है। अब मजेदार वाली बात क्या है कि ARCHAEBACTERIA का हार्श एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होने का कारण ही यही है कि इनके सेल वॉल में क्या प्रेजेंट है, पेप्टिडोग्लाइकन नहीं प्रेजेंट है, स्यूडो पेप्टिडोग्लाइकन प्रेजेंट है, पेप्टिडोग्लाइकन लाइक सब्सटेंस प्रेजेंट है। स्यूडो मतलब क्या होता है, फॉल्स, ठीक है। तो क्या होता है कि पेप्टिडोग्लाइकन जो होता है वो मेम्ब्रेन को सेंसिटिविटी प्रोवाइड करता है। तो जब पेप्टिडोग्लाइकन प्रेजेंट ही नहीं है तो कैसे पता चलेगा कि हम उबलते हुए पानी में हैं, सॉल्ट कंडीशन में हैं, कि हम सबसे नीचे हाईएस्ट टेम्परेचर में हैं, हाई एसिडिटी वाले एरिया में प्रेजेंट है। बैक्टीरिया को सेंसिटिविटी नहीं मिलती है उस चीज़ को, लेस सेंसिटिव होता है उसमें। तो इसके वजह से क्या होता है, ARCHAEBACTERIA जो है वो हार्श एनवायरनमेंट प्रेजेंट होगा, you bacteria हमारा फेवरेबल कंडीशन में प्रेजेंट होगा। और जब इसके लिए अनफेवरेबल कंडीशन होता है तो इस सर्टेन चेंजेस लाता है, उसको हम लोग जब you bacteria पढ़ेंगे तो डील करेंगे। इसीलिए you bacteria कहे हैं इसको, यू मतलब ट्रू, ये ट्रू बैक्टीरिया है, ठीक है। तो अब ARCHAEBACTERIA को डील करें तो हम लोग पढ़ते हैं अब ARCHAEBACTERIA.
A K A also known as living fossil, ठीक है। कैसा होगा ये भी सेम याद रख लेना है आपको, प्रोकैरियोटिक, यूनिसेलुलर। अब फिर मैं ये रिपीट कर रहा हूं, जहां प्रोकैरियोटिक आएगा राइबोसोम कैसा होगा, सेवेंटी एस, हिस्टोन प्रोटीन कैसा होगा, एब्सेंट होगा, membrane bounded cell organelles absent होंगे, ठीक है। तो प्रॉपर न्यूक्लियस क्या होगा, एब्सेंट होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होगा, तो साइटोप्लाज्म में ही क्या होगा, क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा, डीएनए प्रेजेंट होगा। अब ARCHAEBACTERIA को हम लोग थ्री टाइप्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। एक हमारा है मिथेनोजेन, एक है halophiles और एक है हमारा thermoacidophiles, ठीक है। तो इसको हम लोग अब एक टेबल के फॉर्म में पढ़ लेंगे कि हैबिटेट कैसा होगा, ठीक है, न्यूट्रिशन कैसा होगा और इनका स्पेशलिटी क्या है, स्पेशल फीचर क्या है, ठीक है। तो हम लोग इसको एक टेबल में देख लेते हैं। अब हम लोग तीनों टाइप्स के फीचर के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला हमारा क्या है, हैबिटेट, कहाँ प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो methanogens हमारा मार्शी एरिया में प्रेजेंट होगा, ठीक है। मार्शी एरिया कहने मतलब दलदली एरिया, ऑक्सीजन का कमी जहाँ पे है, ऑक्सीजन नहीं है, प्रेजेंट नहीं है, हाइपॉक्सिक कंडीशन है, ठीक है। halophiles क्या होगा, हाई सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूशन, ठीक है। जिस सॉल्यूशन या जहां सॉल्ट का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो बहुत ज़्यादा है, वहां पे भी क्या होगा, halophiles हमारा सर्वाइव करेगा। thermoacidophiles क्या होगा, हाई टेम्परेचर मतलब 100 से 110 डिग्री सेल्सियस तक भी ये प्रेजेंट होगा। और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्या है कि हाई एसिडिटी वाले रीजन में भी प्रेजेंट होगा, जहां पे पीएच क्या है, लेस देन 2 है। ये खतरों का खिलाड़ी है, तीनों का सब सब तीनों में सबका बॉस कि भैया हम तो हाई टेम्परेचर में भी रह लेंगे, हाई पीएच में भी रह लेंगे, जहां कोई नहीं रह सकता है, ठीक है। अब समझने की बात है कि पीएच जब 2 से कम है तो कितना एसिडिक होगा, और टेम्परेचर 100 110 डिग्री सेल्सियस मतलब वाटर के बॉइलिंग पॉइंट के भी ऊपर प्रेजेंट होता है, तो उसको क्या बोलेंगे, थर्मो। नाम से ही पता चल रहा है ना, देखिए थर्मो मीन्स हाई टेम्परेचर या temperature, acido means acidic medium, high aciditic या एसिडिक मीडियम, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट बात क्या है कि हमारा जो methanogens होगा ये मार्शी एरिया में तो प्रेजेंट होगा ही, साथ ही साथ रियूमेन जिसको गट मतलब alimentary canal, gut of cow buffalo भी प्रेजेंट होगा। काम क्या है, क्यों प्रेजेंट रहेगा, तो याद रखना है। सबसे मजेदार बात क्या है कि methanogens को चाहिए सेलुलोज, ठीक है। जहां सेलुलोज प्रेजेंट होगा जो कि हमारे काउ बफेलो के गट में मतलब एलिमेंट्री कनाल में प्रेजेंट है, वहां पे सेल्यूलोज के ऊपर ये फीड करके इसको ब्रेक डाउन करेगा, इसको तोड़ देगा, ठीक है। और कुछ गैसेस रिलीज होते हैं जैसे सी ओ टू, मीथेन। तो methanogens का काम यहाँ है। तो अब यही याद रखना है कि हम लोग जब पढ़ेंगे माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, जो कि हमारा ट्वेल्थ का चैप्टर टेन है, वहाँ पे इसको हम लोग दोबारा याद करेंगे कि मिथेनोजेन क्योंकि रूमेन में प्रेजेंट होता है तो जिनका जो एक्सक्रीटेड सब्सटेंस होगा जिसको गोबर कहते हैं, डंग, काउ डंग, उसमें भी प्रेजेंट होगा। और जब उस काउ डंग को हम लोग स्लरी बनाकर एक बायोगैस प्लांट में ऐड करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, वो सेलुलोज मटेरियल पे फीड करता है, उसको ब्रेक डाउन करता है, वहाँ से सी ओ टू का एवोल्यूशन होता है, मीथेन बनेगा। मैक्स जो सिक्सटी परसेंट क्या होता है, मीथेन बनता है, तो मीथेन बनेगा और उस मीथेन को हम लोग यूज़ करते हैं as a source of energy, या तो कुकिंग में नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी में, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब आता है सोर्स ऑफ एनर्जी या इसका फंक्शन क्या रहेगा, ठीक है, फंक्शन या स्पेशल फीचर कहिए इसको।
स्पेशल फीचर क्या है? प्रोड्यूस मीथेन। कैसे मीथेन गैस बनेगा अभी हम लोग देख लिए इसके ऊपर, ठीक है। halophiles में क्या होता है, जब हाई सनलाइट होगा, मैं यहीं लिख दे रहा हूं, अगर आप लोग नोट कर रहे हैं तो इसके जस्ट नीचे से लिखिएगा क्योंकि फिर मेरा यहाँ स्पेस नीचे खत्म हो जाएगा। जब हाई सनलाइट होगा तो एक पर्पल कलर का मेम्ब्रेन बनाएगा, ठीक है, पर्पल कलर का मेम्ब्रेन बनाएगा। पिगमेंट क्या होगा? बैक्टीरियोरोडॉक्सिन। और अब पिगमेंट आ गया तो ये क्या करेगा? सनलाइट एब्जॉर्ब करेगा and energy is used to produce ATP, produce ATP. But अब सबसे अच्छी बात क्या है कि ये ATP not used to make food, ये एटीपी खाना बनाने में हेल्प नहीं करेगा, इसको अदर पर्पस में हेल्प करेगा, for food dependent on other organism. और अब आप लोग इतने समझदार हो चुके हैं या होंगे तो पता होगा कि जब अदर ऑर्गेनिज्म के लिए के ऊपर फूड के लिए डिपेंडेंट है तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा होगा? हेटेरोट्रॉपिक होगा। अब आते हैं हम लोग थर्मोएसिडोफिल्स पे। ये क्या होगा? When present oxidizes sulfur to sulfuric acid या सल्फेट कंपाउंड्स। अब due to presence of sulphuric acid in the medium, the medium gets acidic, ठीक है। अब क्योंकि मीडियम एसिडिक हो गया है और ये क्या करेगा, इस एनर्जी से अपना फूड बनाएगा, Energy used for food production. तो अगर हम लोग अब यहाँ बात कर लें कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन की, कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा होगा, तो ये खुद बनाएगा, जैसे सेलुलोज के ऊपर तो खुद डिपेंडेंट है। इसका जो न्यूट्रिशन होगा वो होगा कीमो ऑटोट्रॉपिक, ऑटोट्रॉपिक। ये तो भाई अदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट ही है, तो ये होगा हेटेरोट्रॉपिक, और इसका कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉपिक। ठीक है, एग्जाम्पल बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट मिथेनोजेन का ही है, एग्जाम में पूछेगा, हम लोग वहाँ पढ़ेंगे भी। मिथेनो बैक्टीरियम, एक और लिखने का मन है तो मिथेनोकोकस। ठीक है, इसका एग्जाम्पल तो नीचे दिखेगा नहीं, ऊपर ही लिख लिया जाए, एग्जाम्पल हेलोकोकस, इसका एग्जाम्पल थर्मोप्रीटस। अब जाते जाते एक बात और याद करते हुए जाइए कि methanogens are strictly anaerobic. Anaerobic कहने का मतलब कि इनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए। भैया इनको ऑक्सीजन मिलेगा तो ये हड़ताल करेंगे, ये इनकी डेथ हो जाएगी। ठीक है, तो बायोगैस प्लांट में भी देखेंगे हम लोग, या हम लोग जब यहीं पे समझ ले रहे हैं कि स्ट्रिक्टली anaerobic कहने का मतलब कंप्लीट एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ही इनका लाइफ जो है वो सस्टेन करेगा। जैसे ही ऑक्सीजन के प्रेजेंस में आएंगे इनकी मृत्यु हो जाएगी। इस तरीके से हम लोग ARCHAEBACTERIA कंप्लीट कर लिए। टेबल के फॉर्म में समझाने का यही मोटो था, एजेंडा जिसको कह सकते हैं। एजेंडा क्या था कि एक जगह पे कंपैरिजन करके आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। सबसे इम्पॉर्टेंट इन तीनों में मैं अभी भी कह रहा हूँ, मिथेनोजन के ऊपर बहुत ध्यान देना है और इनको पढ़ लेना है, क्योंकि ये पूछ सकता है, ये पूछ सकता है। अब हाई सॉल्ट कंडीशन वाला जो जगह है हम लोग उसको भी देख लेते हैं कहाँ प्रेजेंट होगा, तो सी वाटर में।
ब्राइन सॉल्यूशन में। ब्राइन, ब्राइन सॉल्यूशन कहने का मतलब हाई NaCl present होगा, ठीक है। तो हम लोग मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो अगर आपको समझ में आया, पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के भी शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में you bacteria के साथ। सबसे मज़ेदार टॉपिक जो है वो है bacteria, structure, surface appendages, genetic material कैसा होगा। सबसे important gram negative gram positive पढ़ेंगे, जो आपका पीछा छोड़ेगा ट्वेल्थ, अगर आप एम बी बी एस में भी जाते हैं तो वहाँ भी पढ़ना ही पड़ेगा, ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव का क्या डिफरेंस है, ये सब वगैरह। फिर रिप्रोडक्शन, जो कि हमको फिर वहाँ जेनेटिक्स में भी काम आएगा। तो हम लोग मिलेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.